Hello students, welcome back to my YouTube channel. तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं स्टीरियो आइसोमर्स कैलकुलेशन करने के ट्रिक के बारे में और उसी साथ साथ कुछ कॉन्सेप्ट भी सीखते चलेंगे, ठीक है। तो वीडियो में एंड तक बने रहिएगा क्योंकि वीडियो के हर एक बात जो मैं बोलूँगा इस वीडियो में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगी, क्योंकि अगर आप एक भी पॉइंट मिस करेंगे तो आपको फिर आगे चल के कन्फ्यूजन होगी और आप एग्जाम में क्वेश्चन गलत कर बैठेंगे। इसलिए एक एक बात ध्यान से सुनिएगा जो मैं बोलूँगा। तो सबसे पहला अच्छी बात बता दूँ, सबसे पहला यहाँ पे नोट करने वाली बात यह है कि जो स्टीरियो आइसोमर्स होते हैं, स्टीरियो आइसोमर्स होते हैं वो क्या होते हैं, वो सम के बराबर किसके, ऑप्टिकल एंड ज्योमेट्रिकल के सम के बराबर होते हैं। इसी को हम स्टीरियो आइसोमर्स बोलते हैं, टोटल स्टीरियो आइसोमर्स। तो ये जो स्टीरियो आइसोमर्स हम कैलकुलेशन करते हैं उसे हम कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं, मैथमेटिकली फॉर्मूलाज के थ्रू, या फिर हम बात करें कि आपको कंपाउंड दिया हुआ है उसके लिए कुछ ऐसे फॉर्मूलाज होते हैं जिससे आप उसे कैलकुलेट कर पाते हैं। तो एक एक करके बात करते हैं, एक एक कंडीशन लेंगे तो हर एक कंडीशन को ध्यान से सुनिएगा क्योंकि वही आपको अप्लाई करके क्वेश्चन सॉल्व करने हैं। सबसे पहला कंडीशन लेते हैं for unsymmetrical types of compound. अब अनसिमेट्रिकल टाइप्स ऑफ कंपाउंड कहने का मतलब क्या है वो देखते हैं। मतलब नो पीओएस प्रेजेंट कहने का मतलब यही है कि आपने क्या किया, लेफ्ट से उस मॉलिक्यूल आपको ऐसे कुछ दिया हुआ है, आपने लेफ्ट से स्टार्ट किया और यहाँ पे राइट से स्टार्ट किया, इधर आने की कोशिश एंड इधर आने की कोशिश, ठीक है। तो आपको हर एक पॉइंट में अलग अलग पॉइंट मिल रहे हैं। और यहाँ पे मान लीजिए मैं इसे अगर राइट साइड में अगर रेड से दिखाऊं तो यहाँ पे मुझे अलग अलग पॉइंट मिल रहे हैं। अगर हम इसे एक एग्जांपल समझे तो यहाँ पे देखिए एक एग्जांपल मैंने दिया है, तो यहाँ पे देखिए ले-, लेफ्ट साइड में सी एच थ्री तो सी एच थ्री तो है, लेकिन सेकंड पोजीशन पे जैसे हम आए यहाँ पे ओ एच है, यहाँ पे सी एल प्रेजेंट है, मतलब यहाँ पे ये दोनों जो है अलग हो गए। तो अब यहाँ जब अलग हो गया तो मतलब ये हमारा किस में आ गया, ये हमारा ये अनसिमेट्रिकल में आ गया। इतना आपको समझ आया होगा। अब जब अनसिमेट्रिकल में हमारा आ गया तो इसके लिए जो हम total number of stereoisomers calculation करते हैं उसका जो फॉर्मूला हमारा होता है वो two to the power N. ये आपने फॉर्मूला बहुत बार देखा होगा और आप जो है इस फॉर्मूला का हर एक कंपाउंड में लगा के जो है आप गलती कर बैठते हैं, तो वो गलती से आपको बचना है। आपको जो है जब अनसिमेट्रिकल का केस होगा तो आपको two to the power N का फॉर्मूला यूज करना है, और यहाँ जो एन मैंने दिखा रहा है वो नंबर ऑफ कायरल सेंटर को दिखाता है, और इस तरीके से आप इसका स्टीरियो आइसोमर्स कैलकुलेट कर सकते हैं। अब मैं एक एक एग्जांपल लूंगा, उसका तो आप देखिएगा कि आप क्या गलती करते थे और आपको क्या सुधारने की जरूरत है। तो सबसे पहले देखिए, मैं सबसे पहला एग्जाम्पल लेता हूँ, ये हमारा पहला एग्जाम्पल है। तो ये एग्जाम्पल में देखिए आपको क्या दिख रहा है। सबसे पहला आप स्ट्रक्चर देखिए कि हमें इसका total number of stereoisomers calculate करने के बोला गया है। तो देखिए यहाँ पे सी एच थ्री है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ भी सी एच थ्री है, अभी तो लग रहा है सिमेट्रिकल है, बट एक स्टेप और तो आगे बढ़िए। यहाँ देखिए, यहाँ आगे बढ़ा तो हमारा क्या है, ओ एच है, लेकिन यहाँ पे देखिए हमारा बी आर है। यही तो दिक्कत है, यही दिक्कत के कारण जो है हमारा ये अनसिमेट्रिकल आ गया। किसमें, अनसिमेट्रिकल में आ गया। और जब ये अनसिमेट्रिकल हो गया तो हमारा ये फॉर्मूला यूज होगा, ना कि आप आप भी यही यूज़ करते हैं, ये ये to the N he formula यहाँ पे यूज होगा। तो आप यहाँ पे देखिए कितने कायरल सेंटर है, तो अगर मैं कायरल सेंटर यहाँ पे देखूँ तो देखिए इस कार्बन पे तीन हैंड सेम है तो ये तो कायरल सेंटर नहीं है। इस कार्बन पे देखिए, इस कार्बन पे बात करें तो ये सी एच थ्री, यहाँ ओ एच, यहाँ मिथाइल सॉरी हाइड्रोजन एंड यहाँ पे ग्रुप, मतलब ये चार हैंड है, मतलब ये कायरल सेंटर है, सिमिलरली ये भी कायरल सेंटर हमारा हो जाएगा। तो यहाँ पे total number of chiral centre हमारे टू हो गए हैं, और जब टू हो गए, जब टू हो गए हमारा, तो टोटल नंबर ऑफ यहाँ पे स्टीरियोआइसोमर्स कितने हो जाएंगे, स्टीरियोआइसोमर्स हो जाएंगे two to the power two is equal to हमारा फोर। तो ये हमारा total number of stereoisomers इस तरीके से हम कैलकुलेट कर सकते हैं। तो ये आपको समझ आया होगा। अब हम लेते हैं अपने दूसरे एग्जाम्पल को। तो दूसरा एग्जाम्पल हमारा देखिए क्या है कि एक आपको यहाँ पे कंपाउंड दिया हुआ है, ठीक है। अब जो है मैंने जो बात बोली उस चीज़ पे आप गौर कीजिए। लेफ्ट में सी एच थ्री है, राइट में हमारा सी एच थ्री है। अभी आपको लग रहा है सिमेट्रिकल है, एक कदम और आगे बढ़िए, यहाँ पे सी पे हमारा क्लोरीन है, यहाँ पे सी पे जो है हमारा एन एच थ्री है। मतलब यहाँ पे जैसे ये कार्बन हमने आगे बढ़ा तो यहाँ देखिए ये अनसिमेट्रिकल हो रहे हैं, सेम नहीं हो रहे। यहाँ पे सी एल तो प्रेजेंट नहीं है जो आप सिमेट्रिकल बोलेगा, तो ये अनसिमेट्रिकल हो रहे हैं। तो अब देखिए जब ये अनसिमेट्रिकल हो गया तो आपको सेकंड स्टेप क्या करना है, आपको यहाँ पे कायरल सेंटर कैलकुलेट करने हैं। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहला कायरल सेंटर हमारा ये हो जाएगा, और एक चीज़ ये अलीन सिस्टम है, ये भी एक कायरल सेंटर की तरह ट्रीट किया जाता है। एंड तीसरा कायरल सेंटर हमारा ये है, एंड चौथा कायरल सेंटर हमारा ये है। तो यहाँ टोटल कायरल सेंटर हमारा आ गए चार, और यहाँ पर total number of stereoisomers अगर आप कैलकुलेट करने जाएंगे तो two to the power four is equal to sixteen हो जाएगा। तो मैं ये एग्जांपल इसीलिए ले रहा हूँ ताकि आपको यहाँ पे दिक्कत ना हो। अब नेक्स्ट हम लेते हैं, नेक्स्ट हमारा क्या एग्जाम्पल आप देखिए, आपको इस तरीके से कंपाउंड दिया। अब देखिए आपको तो देख के लग ही रहा होगा कि यहाँ भी अलग है, यहाँ भी अलग, मतलब ये अनसिमेट्रिकल कंपाउंड हो गया। अब जैसे जैसे क्वेश्चंस करेंगे आपको समझ आते आएगा कि ये अनसिमेट्रिकल है और सिमेट्रिकल है। तो यहाँ देखिए यहाँ अलग है, यहाँ अलग है। अब देखिए आप सेकंड स्टेप मैंने क्या बोला, आपको कायरल सेंटर कैलकुलेट करना है, तो ये एक कायरल सेंटर है, then ये एक कायरल सेंटर, अब बाकी नहीं आप देख सकते हैं। तो टोटल कायरल सेंटर हमारे दो हो गए, तो आइसोमर्स कितने हो जाएंगे, two to the power two zero four हो जाएंगे। अब देखिए ये एक इंपॉर्टेंट कंपाउंड दिया हुआ है, इसका कितना स्टीरियो आइसोमर्स होगा आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा, ठीक है। अगर आपको नहीं आता तो आप पूछिए वहाँ पे भी, मुझे नहीं आ रहा आप मुझे इसका आंसर बताइए, तो मैं श्योर वहाँ पे आपका कमेंट का कमेंट का रिप्लाई करूँगा, आप बेफिक्र होकर कमेंट कर सकते हैं। तो इसका मैं आपसे आंसर चाहता हूँ। अब हम दूसरा केस लेते हैं, अब हमें अनसिमेट्रिकल केस लिया, अब हम सिमेट्रिकल की ओर बढ़ते हैं। तो दूसरा केस हमारा सिमेट्रिकल का केस है। सिमेट्रिकल का मतलब क्या है कि आप जब लेफ्ट से राइट की ओर जा रहे हैं और राइट से लेफ्ट की ओर आ रहे हैं, मतलब सारा कुछ आपको सेम मिल रहा है, मतलब कोई एनवायरनमेंट अलग नहीं मिल रहा है, मतलब सारा कुछ सेम। यहाँ मिथाइल है तो यहाँ मिथाइल है, यहाँ सी एच एच पे ओ एच है, यहाँ भी सी एच पे ओ एच है, यहाँ क्लोरीन है, यहाँ भी क्लोरीन है, मतलब अब जो है लेफ्ट से राइट साइड में या फिर राइट से लेफ्ट में आ रहा है तो आपका सब कुछ सेम मिला तो उसे हम सिमेट्रिकल बोलेंगे। तो इस केस के लिए जो है आप फॉर्मूला कौन सा यूज करते हैं, सिमेट्रिकल हुआ तो उसके लिए हम यूज करते हैं number of stereoisomers two to the power n minus one plus two to the power n by two minus one, ये हमारे टोटल होते हैं। ठीक है, तो ये हमारे टोटल होते हैं। अब देखिए ये फॉर्मूला है तो आप इसे हम कैसे यूज करेंगे, तो कंपाउंड कैसे पहचानेंगे पहले वो जानते हैं। देखिए हमें यहाँ पे एक एग्जाम्पल दिया हुआ है। अब देखिए यहाँ पे ये कंपाउंड पहले कैसा, देखिए पीएच है, पीएच है, सिमेट्रिकल लग रहा है। सेकंड पे देखिए OH है, यहाँ पे भी OH है, मतलब ये कंपाउंड हमारा सिमेट्रिकल है। अब जब सिमेट्रिकल है, ठीक है, सिमेट्रिकल है तो लेकिन एक केस यहाँ पे मैं आपको बताने भूल गया कि जब लेफ्ट टू राइट जब जाएंगे और जब सिमेट्रिकल होगा तो उसमें भी दो केस हमारे होते हैं। वो केस क्या होते हैं, जब इवन कायरल सेंटर होते हैं, ठीक है, तो उस केस में आप ये फॉर्मूला यूज कीजिएगा। किसमें मैंने बोला इवन कायरल सेंटर में, ये आप नोट कर लीजिए। जब इवन कायरल सेंटर प्रेजेंट होंगे तो ही आप ये यूज कीजिएगा, नहीं तो नहीं यूज कीजिएगा। जब ओड होंगे तो मैं उसके अलग सिचुएशन बताऊंगा, जब इवन होंगे तो आप इसे यूज करिएगा। ठीक है, तो अब देखिए यहाँ पे सबसे पहला बात कि यहाँ पे देखिए ये कायरल सेंटर है, ये कायरल सेंटर है, तो कितने कायरल सेंटर हुए, दो कायरल सेंटर हुए। तो ये कैसे हुए, इवन हो गए। जब आप इवन हो गए तो मैंने कौन सा फॉर्मूला बताया, two to power n minus one plus two to power n by two minus one. अब जब two to power n by two minus one हमारा हो जाएगा तो यहाँ पे देखिए एन का वैल्यू टू था तो two to power two minus one plus two to power two by two minus one. और जब इसे आप कैलकुलेट करेंगे तो टू टू पावर वन बचेगा, two to one minus one बचेगा क्योंकि टू से टू कट जाएगा, and two to power one आएगा तो हमारा वन टू हो जाएगा, and two to power zero हो जाएगा वन, तो total number of chiral centre हमारे हो जाएंगे थ्री। अब लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। ठीक है, ये क्वेश्चन देखिए हमारा क्या है, इस क्वेश्चन में पूछा गया टोटल नंबर ऑफ आइसोमर्स। अब देखिए यहाँ पे एक नोटिस करने वाली बात होती है कि मैंने आपको सबसे पहले बताया था कि टोटल नंबर ऑफ आइसोमर्स होते हैं वो किसके बराबर होते हैं, ज्योमेट्रिकल एंड ऑप्टिकल होते हैं। तो जब आपका एलियन सिस्टम या फिर आर एस आर एस को छोड़ के अगर सिस ट्रांस वाले पोजीशन पर होंगे तो वो हमारे ज्योमेट्रिकल कहलाते हैं। तो उस केस में आप जो total number of isomers calculate करेंगे वही उसका वहां पे ज्योमेट्रिकल हो जाएंगे, क्योंकि ज्योमेट्रिकल ओनली सिस और ट्रांस बताते हैं और ऑप्टिकल जो बताते हैं वो आर एस बताते हैं। मतलब आर एस में आपको चार डिफरेंट हैंडेड वाला कायरल सेंटर देखना है, लेकिन सिस ट्रांस में आपको डबल बॉन्डेड टाइप का देखना है यहाँ पे जो दिया हुआ है। तो अब आप यहाँ पे देखिए, यहाँ पे हमारा डबल बॉन्ड हमारा कितना है, दो है, लेकिन यहाँ पे एक चीज देख लीजिए, यहाँ पे मिथाइल है, यहाँ मिथाइल है, एंड यहाँ पे कार्बन है, यहाँ पे कार्बन है, अभी तक सिमेट्रिकल लग रहा है, यहाँ पे मिथाइल है, यहाँ पे मिथाइल है, एंड यहाँ पे अंत बीच में मिथाइल है, मतलब ये हमारा सिमेट्रिकल पोजीशन हो गया, सिमेट्रिकल मॉलिक्यूल हो गया। तो यहाँ पे total number of chiral centre कितने हो गए, ये वन हो गए, ये टू हो गए। अब जब टू कायरल सेंटर हो गए हैं तो स्टीरियो आइसोमर्स कितने हो जाएंगे, जो मैंने फॉर्मूला भी बताया, two to the power n minus one plus two to the power n by two minus one. तो यहाँ पे कायरल सेंटर हो गया टू, तो two to power two minus one, two by two two, two by two minus one, तो हम कैलकुलेट करेंगे हमारा थ्री आ जाएगा। तो इस तरीके से आप इसे कैलकुलेट करेंगे।
ये ठीक है। अब हम लेते हैं अपने नेक्स्ट एग्जाम्पल को। अब उसमें क्या है, अभी मैंने आपको इवन का एग्जाम्पल दिया था, मतलब सिमेट्रिकल जब होंगे, ठीक है, सिमेट्रिकल होंगे तो इवन का केस का फॉर्मूला वो ऊपर वाला था। अब जब सिमेट्रिकल हम लिए, लेकिन वहाँ पे हमारा कैसा आ रहा है, ओड सेंटर आ रहा है, मतलब कुछ मान लीजिए ये कंपाउंड है, यहाँ पे तीन कायरल सेंटर है, ठीक है। तो इस केस में आपको करना क्या है, आपको मिडल वाला कायरल सेंटर देखना है, मिडल वाला। अगर मिडल वाला कायरल सेंटर आपका ऑप्टिकल है तो आपके लिए जो फॉर्मूला यूज होगा two to the power n minus one use होगा, और ज्योमेट्रिकल सेंटर होगा तो two to the power n minus two to the power n minus one by two. अब आपको यहाँ पे लग रहा होगा कि ये ज्योमेट्रिकल और ऑप्टिकल सेंटर है क्या। देखिए अगर आपका एक कार्बन जो मिडल वाला है उसमें चार हैंडेड टाइप का कंपाउंड अगर प्रेजेंट है तो ये हमारा ऑप्टिकल होगा, लेकिन अगर वहाँ पे डबल बॉन्डेड सिस्टम टाइप का कोई कंपाउंड है तो ये हमारा कैसा सिस्टम होगा, ज्योमेट्रिकल सेंटर होगा। ये बात आप याद रख लीजिएगा। अब देखिए जो मैंने फॉर्मूला बताया ये कुछ होता है। अब यहाँ पे एक कंपाउंड लेते हैं, देखिए इस तरह के कंपाउंड दिया, तो आप बताइए यहाँ पे कितने कायरल सेंटर है, लेकिन उससे पहले बता लेते हैं ये सिमेट्रिकल क्या अनसिमेट्रिकल। देखिए यहाँ पे पी ओ एस पार हो रहा है, मतलब ये हमारा कंपाउंड सिमेट्रिकल है। अब देखिए यहाँ कितने कायरल सेंटर है, वन टू थ्री। चलिए ये ओड कायरल सेंटर है, तो ओड के लिए हमारा यहाँ पे पता चल रहा है। अब दूसरा चीज़ यहाँ पे जब ओड कायरल सेंटर होगा तो जो मिडल है वो कौन सा है, वो ऑप्टिकल कायरल सेंटर है। जब ऑप्टिकल है तो two to the power n minus one हम यूज करेंगे, तो two to the power three minus one is equal to कितना हो जाएगा, two to the power two is equal to four isomers हो जाएंगे। लेकिन जस्ट उसी को अपोजिट यहाँ देखिए ज्योमेट्रिकल सेंटर में हमने क्या फॉर्मूला यूज करना है, two to the power n minus two to the power n by one minus two use करना है। अब देखिए यहाँ पे कंपाउंड मैंने दिया है, यहाँ पे देखिए ये सी एस थ्री है, ये सी एस थ्री है, सेकंड कार्बन पे एच ओ एच है, यहाँ पे भी एच ओ एच है, यहाँ पे एच छूटा हुआ है, उसके लिए माफ़ी चाहूँगा, यहाँ एच है, यहाँ पे दिया हुआ है। तो देखिए सेम सेम यहाँ पे भी सेम, लेकिन जो मिडल वाला जो कंपाउंड हमें यहाँ पे दिया हुआ है ये हमारा ज्योमेट्रिकल सेंटर है। कैसा है, ज्योमेट्रिकल सेंटर है। अब जब ज्योमेट्रिकल की बात आ गई तो हमें ये फॉर्मूला यूज करना है, total number chiral centre one two and three हो गए हैं, तो जो फॉर्मूला यूज करेंगे two to the power n मतलब two to the power three minus two to the power three minus one by two and two to the power three कितना हो जाएगा एट, और यहाँ पे टू टू the power one जाएगा टू, तो एट माइनस टू हो जाएगा सिक्स। तो हमारा टोटल नंबर ऑफ आइसोमर्स हमारे इस केस में हो जाएंगे वो हमारे सिक्स हो जाएंगे। तो इस तरीके से जो है आप total number of isomers calculate, stereoisomers calculate कर सकते हैं। अब यहाँ पे आपको अगर किसी तरह के अब भी दिक्कत है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, मैं दोबारा आपका डाउट क्लियर करने की कोशिश करूंगा। और एक नोटिस करने वाली बात यह है कि अगर आप मेरे टेलीग्राम ग्रुप पे नहीं तो आप वहाँ पे ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि मैं सारे तरीके के जो है पीडीएफ्स और नोट्स वगैरह, क्वेश्चंस वगैरह प्रोवाइड करते रहता हूँ। आपको जो डाउट हो आप वहाँ पे क्लियरली पूछ सकते हैं मुझसे, मैं हर एक के क्वेश्चन का सॉल्यूशन देने की कोशिश करूँगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसी तरीके के अमेजिंग ट्रिक्स के साथ में। तो तब तक के लिए धन्यवाद।